आज हम देखते हैं loop या iterative construct अगर हमें कोई statement या statements को बार बार execute करना है तो हम इसका प्रयोप करेंगे अब ये जो loop है ये एक block होता है मतलब open कर लिब्रेस और close कर लिब्रेस से लिखा जाता है ये तीन टाइप का होता है do while loop, while loop और for loop तो do while loop का syntax देख लेते है जैसे कि हम देख रहे हैं हमने सबसे पहले लिखा है do उसके बाद हमने block लिखा है open कर लिब्रेस और close कर लिब्रेस closing कर लिब्रेस के बाद हमने while लिखा है और bracket में लिखा है condition इसका मतलब है कि ये exit control loop है मतलब हमने यहाँ पे जो condition लिखा है ये true evaluate होगा या false evaluate होगा तो भी ये block कम से कम एक बार तो execute होगा ही तो अब हम entry control loop का भी syntax देख लेते पहला loop है while loop यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये do while की तरह है लेकिन while हमने लिखा है do के जग़ पे और यहाँ पे condition लिख लिया है तो इस condition checking होने के बाद ही हमारा block execute होता है मने इस block के अंदर जो statements है वो execute होते है अब for का syntax भी देख लेते है for के bracket में हम तीन parameters यूज करते है और ये तीनों parameters में separation जो है वो देख रहे कि semi colon से है ना कि कॉमा से पहला parameter है initialization यहाँ पे variable को value assign किया जाता है जो सिर्फ एक बारी होगा second parameter है जो है condition तो पहला initialization है और उसके बाद condition check होगा अगर ये condition true होगा तो ही loop execute होगा माने ये entry control loop है अब condition होने के बाद होगा statement execution जो third होगा और उसके बाद होगा increment या decrement उसके बाद वापस condition check होगा अब initialization नहीं होगा क्योंकि जैसे मैंने कहा ये सिर्फ एक ही बार होगा तो condition check होगा statement execute होगा फिर से increment decrement होगा जब तक कि ये condition का result false evaluate नहीं होता है तो अब इन सारे ही loop को हम प्रोग्राम में देखते हैं सबसे पहले प्रोग्राम का structure लिख लेते हैं अब हमारा प्रोग्राम क्या है कि हमको welcome 10 बार display करना है अगर हमें कोई कहता है कि welcome 10 बार display करो तो इस प्रोग्राम के लिए display का statement हमें 10 बार repeat करना है मतलब printf हमें 10 बार लिखना है लेकिन अगर हमें इसे loop से लिखना है तो हम क्या करते हैं कि computer को इसका counting को job दे लेते जैसे कि हम मन में जो count करते हैं वो हम computer को बोलते हैं कि पहले 1 और display करो 2 fill display करो इस तरह से तो loop स्टार्ट करने के पहले हम उसका counter लिखेंगे जो कि 1 से start होगा यहाँ पे हम I counter के लिए use किक कर रहे है अब लिखेंगे do do के बाद हमने लिखा curly braces और while while के bracket में हम देने वाले है condition तो do के अंदर हमें क्या लिखना है printf क्या display करना है welcome तो लिखा welcome next line पे के लिए हम slash n लिखेंगे semicolon अब यह counter आगे जाएगा मतलब 1 होने के बाद हमारा do का printf होगा और printf मतलब 1 count किया welcome display किया अभी i increment होगा याने 2 होगा तो यह i 2 होने के बाद हम लिखेंगे while का condition अब i increment होने के बाद हम लिखेंगे condition तो condition क्या होगा condition होगा i not equal to 11 क्योंकि जब वो 10 को exceed करेगा तो loop के बाहार आएगा अब इस program का step by step execution देखते है वाच विंडो में आए जो हमारा काउंटर है अब counter का value हो गया 1 output विंडो में देख रहे welcome आया है counter हो गया 2 condition true है loop वापस execute हो रहा है i का value 2 है अब i का value हो गया 3 condition true है इसलिए loop वापस execute होगा इस तरह से ये loop तब तक execute होगा जब तक की ये value 11 नहीं हो जाता है जब ये equal to 11 होगा तो condition false होगा और वो loop के बाहार आजाएगा अब इसे वाइल लूप से लिखते है वाइल लूप से लिखने के लिए हमें बस सिर्फ इतना करना है कि यहाँ पे ये जो वाइल लिखा है उसे डू के जगा पे लिख लेना है सेमी कॉलन का जरुवाद नहीं है अब आउटपुट देखते हैं नेक्स वीडियो में हम फॉर्ण लूप का सिंटैक्स देखेंगे का वेलिध भी लिए है अवर्ण